तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के Urdu For Beginners यानी कि यूएफबी का पार्ट 10 है, यानी कि 10वां पार्ट है, जिसमें मैं आप लोगों को तीन अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्दों को उर्दू में लिखना और पढ़ना बताऊंगी। देखिए, तीन अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले जितने भी शब्द हैं ये कई प्रकार के होते हैं। कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिसके सिर्फ शुरू में आ की मात्रा होती है, जैसे कि देखिए चावल में, चावल में सिर्फ जो पहला वाला अक्षर है चा, इसमें भी, इसमें ही सिर्फ आ की मात्रा है। उसके बाद व में आ की मात्रा नहीं है, ल में आ की मात्रा नहीं है। तो कुछ इस तरह के शब्द होते हैं जिसमें सिर्फ शुरू वाले अक्षर में यानी कि पहले अक्षर में आ की मात्रा होती है। कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं जिसके दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा होती है, जैसे कि देखिए अ है, इसमें आ की मात्रा नहीं ना है, ये पहला वाला अक्षर है, इसमें सिर्फ अ है, बट वहीं पर दूसरा वाला अक्षर देखिए ना, यानी कि इसमें आ की मात्रा है। और फिर उसके बाद से तीसरा वाला जो अक्षर है लास्ट वाला वो र है। तो ये कुछ ऐसे वर्ड है जिसके बीच वाले अक्षर में आ की मात्रा होती है। कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं जिसके सबसे लास्ट तीसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा होती है, जैसे कि कमरा, लास्ट में रा आ रहा है यानी कि आ, तो लास्ट वाले अक्षर में आ की मात्रा है। और कुछ ऐसे भी वर्ड होते हैं जिसके शुरू में भी आ की मात्रा होती है और लास्ट में भी आ की मात्रा होती है, ठीक है। और कुछ ऐसे भी वर्ड होते हैं जिसके बीच वाले में आ की मात्रा होती है और लास्ट वाले में भी आ की मात्रा होती है, जैसे कि हमारा, हमारा, ठीक है। तो बीच वाले में भी माँ है और लास्ट वाले में भी आ है यानी कि रा है, ठीक है। तो दोनों में आ है। तो सभी तरह के जितने भी तीन अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द है ना, सभी तरह के आ मात्रा वाले शब्दों को हम लोग आज के इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे उर्दू में लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है। ये सारी चीज़ें हम लोग आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। तो सबसे पहले देखिए इस तरह के वर्ड को जिसके शुरू में आ की मात्रा हो उस तरह के वर्ड को कैसे उर्दू में लिखते हैं, ठीक। तो सबसे पहला जो वर्ड है यानी कि शब्द है वो है चावल। चावल में बस शुरू में क्या है, चा है। तो सबसे पहले सोचिए कि चौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो चौ को उर्दू में चे कहते हैं। तो यहाँ पर आराम से चे लिख दीजिए। तो ये हो गया चे से च, बट हमको चा लिखना है ना, तो ये चे से च हो गया। अब इस च को चा बनाने के लिए हम क्या करें, आ की मात्रा लगाने के लिए, तो मैं आप लोगों को ठीक इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ कि मान लीजिए अगर अलिफ़ है, अलिफ़ से अ होता है और इसको आ बनाना है तो अलिफ़ के ऊपर मद जोड़ देते हैं। तो अलिफ़ पर मद जुड़कर क्या हो जाता है, अलिफ़ मद आ। तो ये अलिफ़ से अ और अलिफ़ मद से आ हो जाता है। बट बाकी जितने भी हर्फ हैं, मान लीजिए चे है और उसके बाद से काफ है, दाल है, जो है तो है, मतलब अलिफ़ को छोड़कर जितने भी हर्फ है बे पे ते टे से, उनको आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए हम उस पर मद नहीं लगाते हैं, उसमें जोड़ते हैं हम लोग अलिफ़। जैसे कि मान लीजिए सीन है, सीन से सा होता है। अब इसको सा बनाने के लिए क्या आप इस पर मद लगा देंगे? नहीं, मद सिर्फ अलिफ पर लगता है आ बनाने के लिए। और जितने भी वर्ड होते हैं सीन, तो, जो, स्वाद, ज्वाद, ये जितने भी होते हैं उनको आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए बस उसमें अलिफ जोड़ दिया जाता है। तो इस सीन को सा बनाने के लिए हम इसमें अलिफ जोड़ देंगे। तो देखिए ये जुड़ कर सा हो जाएगा। सीन का जो इतना पार्ट है उठा लीजिए, ये हो गया सीन से सा, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो सीन में अलिफ जुड़कर सा। तो इसी तरह जितने भी हर्फ होते हैं, जितने भी हर्फ, चाहे वो बे हो, पे है, पे हो या फिर तो हो, जो हो, चे हो, काफ हो, सभी को आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए अलिफ लगाते हैं, ये कभी मत भूलिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर चे से चा हो गया। अब इसको आ की मात्रा में कन्वर्ट करना है, आ की मात्रा में लिखना है, चा बनाना है। तो अब इसमें भी आप क्या करेंगे, जिस तरह सीन में अलिफ जोड़े थे, इन द सेम वे यहाँ पर चे में जब अलिफ जोड़ देंगे तो चे में अलिफ जोड़कर चा हो जाएगा, ठीक है ना। अभी मैं आप लोगों को जोड़ कर बताऊंगी, सबसे पहले सबको लिख लीजिए। अब देखिए अगला अक्षर है व। व को उर्दू में क्या कहते हैं, तो व को उर्दू में वाव कहते हैं, तो यहाँ पर वाव लिख दीजिए। प्लस ल, ल को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट लिख दीजिए। अब इन चारों को जोड़कर आप चावल आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़ेंगे, चे में अलिफ जोड़ेंगे तभी तो चा होगा ना, चा में अलिफ जोड़कर चा बनाइए सबसे पहले। तो देखिए चा बनाने के लिए इस ये जो चे है सिर्फ इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना ही पार्ट उठा लीजिए। ये हो गया चे से चा। अब इसको चा बनाना है तो इसमें अलिफ सिर्फ ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, तो ये हो गया चे में अलिफ जुड़कर चा। देखें अब चा हो गया। अब बस दो अक्षर को जोड़ देना है, वल, है ना। तो वा, वा को यहाँ पर लाकर रख दीजिए, यानी कि वाव को, और फिर लाम को यानी कि लौ को यहाँ पर लाकर रख दीजिए, बस बात ख़त्म। चे में अलिफ जुड़कर चा हो गया, और व, वाव से व और लाम से ल, चा प्लस व प्लस ल, चावल, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप लोगों को ये जो शुरू वाला अक्षर है उसको जोड़ना है। चा है तो सबसे पहले चे और अलिफ को जोड़कर चा बनाना है। उसी तरह यहाँ पर काजल देखिए, काजल, ठीक है ना। काजल को अब कैसे लिखेंगे, सबसे पहले सोचिए क को उर्दू में क्या कहते हैं, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। अब काफ से तो क हो गया, अच्छा से लिख दूँ एक मिनट, हाँ ये काफ से क हो गया। अब इसको का में कन्वर्ट करने के लिए, का बनाने के लिए आप इसमें अलिफ जोड़ेंगे, तो इसमें लगा दीजिए अलिफ प्लस ज, ज को उर्दू में जीम कहते हैं तो यहाँ पर जीम लिख दीजिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब इन चारों को जोड़ना है। आप जानते हैं का का जो है ना इतना ही पार्ट उठाया जाता है और इतना पार्ट उठाकर इस तरह गोल हो जाता है, जो यहाँ पर ये सीधा है यहाँ पर गोल हो जाता है, ठीक है ना। तो ये हो गया काफ से क।
बट इसको का बनाना है ना काजल लिखने के लिए, तो का बनाने के लिए इसमें ये जो अलिफ जोड़े थे यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ देना है। तो ये काफ में अलिफ जुड़कर का हो गया। तो देखिए सबसे पहले शुरू वाला का जो अक्षर है ना उसको जोड़कर आ की मात्रा में कन्वर्ट किया जाता है। सबसे पहले आप लोग को काफ में अलिफ जोड़ना है, पहले का बनाना है, पहले चे में अलिफ जोड़ना है, चा बनाना है, सबसे पहले आ की मात्रा में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो ये काफ में अलिफ जुड़कर का हो गया। अब इन दोनों को जोड़ देना है, चल को, सॉरी जल को, तभी ना काजल होगा। तो इन दोनों को जोड़ दीजिए। जिम का जो है ना इतना ही पार्ट उठाइए, इतना पार्ट उठ गया, जिम से जा हो गया, और इसी में क्या कर दीजिए, ये लाम ले जाकर जोड़ दीजिए। तो काफ में अलिफ जुड़कर का हो गया, ये दोनों जुड़कर अलग हो गए का, और जिम में अलिफ, जिम में लाम जुड़कर यानी कि ज में ल जुड़कर क्या हो गया, जल। तो का प्लस जल, काजल। देखिए कितना सिंपल है, ठीक है। ये मत भूलिएगा कि सबसे पहले इन दोनों को जोड़ना है, सबसे पहले शुरू वाले को जोड़ना है, ठीक है ना। तो काफ में अलिफ जुड़कर का और जिम, जिम में लाम जुड़कर जल, काजल। आगे बढ़िए, छागल। छागल में छ सबसे पहला आ रहा है। छ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मैं आप लोगों को बताई थी, जिस तरह सी एच से च और सी एच में एक और एच जोड़ देते हैं, यानी कि सी डबल एच से छ, इन द सेम वे उर्दू में चे से च और चे में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं, तो चे में हे मिलाकर छ होता है। तो यहाँ पर छ ऐसे लिखा जाता है, ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया छ, बट हमको छा लिखना है, तो इसमें भी आप लोग क्या करेंगे, अलिफ जोड़ देंगे, तो छ में अलिफ जोड़कर छा हो जाएगा, प्लस ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर गाफ लिख दीजिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब इन चारों को जोड़ देना है तो छागल बन जाएगा। अब बनाइए जोड़कर छागल। तो सबसे पहले आप इन दोनों को जोड़ेंगे, छा में अलिफ जोड़कर छा बनाइए। सबसे पहले इन दो, शुरू का दोनों जोड़ा जाता है, तो छा बनाइए। छा बनाने के लिए कैसे जोड़ेंगे इनको, ये जो छा है ना बिल्कुल इसी तरह आप लोगों को बना देना है। यहाँ पर देखिए ये हो गया छा, ठीक, और इसी में आप लोगों को अलिफ जोड़ना है ना, तभी तो छा होगा। तो देखिए इसी में यहाँ से आप अलिफ ऐसे जोड़ देंगे, ठीक है। तो छ में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, छा। उसके बाद से अब इन दोनों को जोड़ना है गल को, है ना। तो यानी कि गाफ में आप लोगों को लाम को जोड़ना है। तो आप लोग जानते हैं गाफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, ठीक है ना। तो इतना पार्ट उठा लीजिए, और ये जो सीधा वाला पार्ट है इसको यहाँ पर गोल कर दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो सीधा है बस यहाँ पर गोल कर दिया जाता है। तो देखिए ये गाफ से ग हो गया। अब इसी में आप लोग को क्या करना है, ये जो लाम है लाकर जोड़ देना है। ये देखिए लाम जुड़ गया, ठीक है। तो छ में अलिफ जुड़कर छा हो गया, और ये जो गाफ यानी कि ग है उसी में लाम यानी कि ल जुड़ गया, तो गल हो गया, छा प्लस गल, छागल, ठीक है। एक चीज़ आप लोग ध्यान दे रहे हैं, जो लास्ट वाला अक्षर है वो पूरा का पूरा लिखा जा रहा है। देखिए चावल में लास्ट में ल है तो पूरा का पूरा लाम लिखाया है, काजल में भी लास्ट में ल है तो पूरा का पूरा लाम लिखा है, यानी कि लास्ट वाला जो अक्षर होता है ना वो पूरा का पूरा लिखाता है।
ठीक है, अगर लास्ट में आ की मात्रा ना हो तो। ठीक है, तो यहाँ पर लास्ट में आ की मात्रा तो है नहीं। ठीक है, आगे बढ़िए सावन। सावन को उर्दू में कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले सोचिए, पहला अक्षर सा है, यानी कि सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए। सीन से सौ हो गया, बट इसको सा बनाने के लिए इसमें आप अलिफ जोड़ेंगे तो जोड़ दीजिए धीरे से। उसके बाद से व, व को उर्दू में वाव कहते हैं, तो यहाँ पर वाव लिख दीजिए, प्लस न, न को उर्दू में नून कहते हैं। ठीक है, अब ये चारों जुड़कर सावन क्रिएट कर देंगे। अब देखिए आ, सीन में अलिफ जोड़ दीजिए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर सा बनाना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सा बनाइए, ये वाला सीन का इतना ही पार्ट उठाइए, ये हो गया सीन से सा, और इसी में अलिफ ले जाकर जोड़ दीजिए, तो सीन में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, सा। और उसके बाद से व, व को बस ले जाकर पास में बैठा देना है, और उसके बाद से न को भी ले जाकर पास में बैठा देना है, तो व और ना, सावन। सीन में अलिफ जुड़कर सा, और वाव से व और नू से ना, सावन। ठीक, आगे बढ़िए धाकड़। ठीक है ना, धाकड़ में सबसे पहला अक्षर क्या है, धा। धा को उर्दू में क्या कहते हैं सबसे पहले सोचिए, तो धा को उर्दू में कैसे लिखा जाता है आप सोचिए। जिस तरह डी से द और डी में एच जोड़कर यानी कि डी एच से ध होता है, इन द सेम वे उर्दू में दाल से द और दाल में एच जोड़कर यानी कि हे जोड़कर ध होता है, और ध लिखा जाता है ऐसे। ठीक है, तो ये हो गया धा, बट हमको धा बनाना है, तो धा बनाने के लिए आप इसमें अलिफ जोड़ेंगे, तो ये हो गया धा प्लस अगला अक्षर क्या है, क। क को उर्दू में क्या कहते हैं, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए काफ प्लस रा। रा को उर्दू में क्या कहते हैं, अलिफ बे पे आप लोगों को मैं शुरू वाले में ही पार्ट वन में ही बता चुकी हूँ। रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। देखिए ऐसे लिखा जाता है, ये जो ऊपर वाला है ना बी की, जिस तरह इस तरह आप बड़ा बी बनाते हैं, बस इसी को इस तरह छोटा बना देना है और यहाँ पर लिख देना है। ठीक है, तो ये हो गया रे से ड़। ठीक, अब ये चारों तीनों जुड़कर जो है ना, तीनों अक्षर जुड़कर धाकड़ क्रिएट कर देंगे। तो देखिए कैसे, पहले आप लोग जानते हैं कि इन दोनों को जोड़ना है और धा बनाना है, यानी कि धा में अलिफ जोड़कर धा बनाना है। तो कैसे जोड़ेंगे इन दोनों को, तो देखिए जिस तरह ये ध है ना, बिल्कुल उसी तरह ध का ध लिख देना है। लिख दिए ध। उसके बाद इसको धा बनाना है, यानी कि अलिफ जोड़ना है, तो यहीं से आप अलिफ ले जाकर जोड़ दीजिए। तो ये ध में अलिफ जुड़कर हो गया धा। ठीक है, अब कड़ जोड़ देना है एक दूसरे को। तो देखिए काफ का इतना ही पार्ट उठता है, तो काफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए। ये देखिए उठ गया काफ का इतना ही पार्ट, सिर्फ इतना ही। तो ये हो गया काफ से क और ड़, ड़ जोड़ना है ना, तो इसी काफ में ड़ जोड़ दीजिए। ठीक है, तो ये देखिए ध में अलिफ जुड़कर धा हो गया, काफ से क और इसी में ड़ यानी कि ड़े जुड़ गया है, तो कड़, धा कड़। देखिए कितना सिंपल है। आगे बढ़िए सागर। सागर में सबसे पहला अक्षर सा है, सा को उर्दू में सीन कहते हैं। अब फटाफट आप लोग कर सकते हैं खुद से भी, ठीक है ना। सीन से सा प्लस अलिफ, जोड़ देंगे तो सा हो जाएगा, प्लस ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं तो यहाँ पर फटाफट गाफ लिखिए, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं, ठीक। अब चारों को जोड़ दी, सॉरी तीन अक्षर है ना, ये तो आ की मात्रा है, ठीक है ना, तीन अक्षर है और ये आ की मात्रा है, तो तीनों अक्षर को जोड़िए। पहले इन दोनों को जोड़कर सा बनाइए, तो जोड़कर आसानी से आप सा बना सकते हैं। इतना में आप लोग को अलिफ जोड़ देना है। ये देखिए सीन से सा हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो सा हो गया, प्लस ग, ग को अब इसमें ग में जो है ना अब र जोड़ देना है, तभी ना गर हो जाएगा। ये तो सा हो गया, अब इन दोनों को जोड़कर गर बनाना है। तो देखिए ये जो गाफ है, गाफ का इतना ही पार्ट उठाते हैं आप लोग, तो उतना ही पार्ट उठा लीजिए। देखिए सा और ग में अब ये वाला जो र है यही इस तरह जोड़ देना है। तो देखिए सिन में अलिफ जुड़कर सा हो गया, गाफ से ग और इसी में रे यानी कि र जुड़ गया है तो गर, सा प्लस गर सागर, ठीक। आगे बढ़िए फटाफट, बालक। बालक में सबसे पहला अक्षर क्या है? बा। ब को उर्दू में क्या कहते हैं? तो ब को उर्दू में बे कहते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, तो बे लिख दीजिए यहाँ पर, प्लस बे से तो ब हो गया, बट बा बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, ठीक है। अब फटाफट जोड़ दीजिए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए, ब में अलिफ जोड़कर बा बनाइए, तो जोड़िए। आप बा, ब को जो है ना इतना ही पार्ट उठाते हैं, तो देखिए इतना ही पार्ट उठा लिए, बे से ब हो गया और इसी में आप अलिफ जोड़ दिए, तो बे में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? बा। और उसके बाद से लक, इन दोनों को जोड़ना है। तो लाम का आप लोग इतना ही पार्ट उठाते हैं, जानते हैं आप लोग, तो देखिए इतना ही पार्ट उठ गया, ये लाम से ला हो गया और इसी में ये जो काफ है ना ऐसे ले जाकर जोड़ देना है। तो ये देखिए लास्ट वाला जो काफ है इसी लाम में जुड़ गया, तो बे में अलिफ जुड़कर बा हो गया, लाम से ल और इसी में काफ जुड़ गया है, तो लाम में काफ जुड़कर लक हो गया, तो बा प्लस लक बालक, ठीक है। आगे बढ़िए, जाकर, जाकर, लाकर, गाकर, ये तीनों एक ही साथ लिख दी हूँ मैं। तो देखिए सबसे पहला है जा। जा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो जिम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट लिख दीजिए। अब तो आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं, समझ गए होंगे जैसा मैं आप लोग को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अब आप लोग मेरे बनाने से पहले खुद बनाइए, पहले वीडियो को पॉज कर लीजिए और जाकर का जो है ना खुद से लिखिए और फिर मेरा वीडियो चलाइए और फिर देखिए कि आप लोग जो लिखे हैं मेरे से मिल रहा है कि नहीं, मैच हो रहा है और आपका सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है ना। तो देखिए जिम से जा हो गया, अब इसको जा बनाना है तो अलिफ जोड़ देंगे, प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं तो रे लिख दीजिए। अब ये चारों जुड़कर जाकर लिख देंगे। अब जुड़ेंगे कैसे? सबसे पहले इन दोनों को जोड़ना है, आप लोग जानते हैं सबसे पहले शुरू वाले को जोड़िए, ठीक है ना। तो जिम में अलिफ जोड़कर इसको जा बनाइए। आप लोग जानते हैं जिम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है तो इतना पार्ट उठा जाए उठा लीजिए। जिम से जा हो गया, अब इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, जा हो गया।
अब अब जो है काफ में ये र जोड़ देना है, यानी कि क में र जोड़ देना है, तभी तो कर होगा ना। तो देखिए ये काफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, ये देखिए इतना ही पार्ट उठा ली मैं काफ का, और इसी में रे यानी कि ये र जोड़ देना है ऐसे। तो जिम में अलिफ जुड़कर जा हो गया और काफ में यानी कि क में र जुड़ गया यानी कि रे जुड़ गया, तो कर, जा प्लस कर, जा कर। ठीक, आगे बढ़िए, ला कर। लाकर में भी इसको भी लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। ला को उर्दू में लाम कहते हैं तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए, प्लस ल को ला बनाने के लिए आप इसमें अलिफ जोड़ देंगे, प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, प्लस र, र को उर्दू में रे, रे कहते हैं। तो अब इन चारों को जोड़िए। सबसे पहले इन दोनों जो को जोड़कर ला बनाइए। कैसे जोड़ेंगे, ये जो लाम है ना सिर्फ इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए इतना ही पार्ट उठा लिए। ठीक, ये लाम से ला हो गया। अब इसी में आप लोग अलिफ जोड़ देंगे तो ये लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया। ध्यान से देखिए, लाम में अलिफ जोड़कर ये ला हो गया, और अब लास्ट में आप लोग को ये क और र जोड़ देना है, कर हो जाएगा, ला और कर। तो देखिए काफ का इतना ही पार्ट उठाना है तो काफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, और रे जिस तरह यहाँ पर दोनों को जोड़े थे उसी तरह ये रे ले जाकर यहाँ पर ऐसे जोड़ देना है, तो ला प्लस कर, ला कर। ठीक, उसी तरह गा कर, ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, एक मिनट टेढ़ा हो गया। गा कर, तो गा कर सबसे पहला अक्षर क्या है, ग। ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट गाफ लिख दीजिए, प्लस गाफ से ग हो गया, बट गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे तो अलिफ जोड़ दिए, प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट काफ लिख दीजिए, एक मिनट टेढ़ा हो गया, ये हो गया, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। अब ये तीनों जो है ना जोड़ दीजिए। सबसे पहले गाफ में अलिफ जोड़कर गा बनाइए। कैसे जोड़ेंगे, देखिए गाफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए गाफ का इतना ही पार्ट उठाकर अब ये जो सीधा वाला भाग है बस इसको आधा ऐसे गोल कर दिया जाता है, तो ये हो गया गाफ से गा। अब इसको गा बनाना है ना, तो इसी में आप अलिफ जोड़ दीजिए ऐसे, देखिए ऐसे जोड़ दिया जाता है अलिफ। ठीक है, तो गाफ में अलिफ जोड़कर गा हो गया, प्लस कर, अब लास्ट में कर लगा देना है। तो जिस तरह इन दोनों को जोड़कर कर बनाए थे, इन दोनों को जोड़कर कर बनाए थे, बिल्कुल इन द सेम वे आप लोग यहाँ पर भी इतना पार्ट उठाकर और इसी में रे जोड़ देंगे तो गा कर। ठीक, आगे बढ़िए, पागल। पागल में सबसे पहला अक्षर है प, प को उर्दू में पे कहते हैं, तो यहाँ पर पे लिखिए, पे से प हो गया, प्लस इसको पा बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ेंगे तो अलिफ जोड़ दिए, प्लस ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर गाफ लिख दीजिए। ठीक है, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर आराम से लिख दीजिए ल। ठीक है, अब जोड़ दीजिए, पागल लिखा जाएगा आराम से। सबसे पहले आप जानते हैं इन दोनों को जोड़ा जाता है, पे में अलिफ जोड़कर पा बनाइए, इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। देखिए पे से पा हो गया, प्लस इसी में आप लोग को अलिफ जोड़ देना है, तो पे में अलिफ जोड़कर पा प्लस गल। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए। देखिए गाफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। अब ये जो सीधा था बस इसको आधा ऐसे गोल कर देना है, ठीक है ना, ऐसे। तो ये हो गया ग। अब इसी में लाम ये जो ल है ये जोड़ देना है, तो ऐसे करके ऐसे जोड़ दीजिए। तो देखिए पे में अलिफ जोड़कर पा और गाफ से ग और लाम से ल, पा प्लस गल पागल, सिंपल। आगे बढ़िए, नानक, इसको लिखना तो बहुत ज़्यादा आसान है। नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए, प्लस नून से तो ना हो गया, बट इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, प्लस फिर ना है तो फिर नून लिख दीजिए, प्लस क है, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। अब जोड़ दीजिए, पहले नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, तो आप जानते हैं इतना ही पार्ट उठाया जाता है। तो ये देखिए नून से ये सिर्फ इतना ही पार्ट उठाना है, तो ये हो गया नून, और इसी में आप अलिफ जोड़ दीजिए, तो नून में अलिफ जोड़कर ना, और फिर इन दोनों को जोड़िए नक को, ठीक है ना। तो ये नून का इतना ही पार्ट लीजिए ऐसे, ये हो गया नून से ना। अब इसी में आप लोग को काफ जोड़ देना है ऐसे, ठीक। तो काफ जुड़ गया, नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, और फिर नून में काफ जुड़कर नक हो गया, ना प्लस नक, नानक, ठीक है। आगे बढ़िए, जागत, सबसे पहला अक्षर जा है, यानी कि जौ। सबसे पहले आप सोचिए जौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जौ को उर्दू में जिम कहते हैं, तो यहाँ पर जिम लिख दीजिए। जिम से जौ प्लस इसको जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, प्लस ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो गाफ लिख दीजिए, प्लस त, त को उर्दू में ते कहते हैं। अब हो जाएगा जागत। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर जा बनाइए, तो देखिए जिम का इतना ही पार्ट उठा लिए, ठीक है ना, ये जिम हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दिए तो जा हो गया, इन दोनों को जोड़कर जा बना दिए। और गत, अब गत लिखने के लिए देखिए इतना ही पार्ट उठाना है गाफ का, तो देखिए इतना ही पार्ट उठा लिए गाफ का, ठीक। और इसी में ते ऐसे जोड़ देना है, ये वाला ते, तो ये तो ते जोड़ दिए, तो जिम में अलिफ जुड़कर जा हो गया, गाफ में ते जुड़ गया गत, तो जा प्लस गत जागत। उसके बाद आकर, आकर लिखना तो बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले क्या है, आ है, तो सोचिए आ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मैं आप लोग को क्या बताई थी, अलिफ से अ होता है और अलिफ के ऊपर मद लगा देते हैं तो आ हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर अलिफ से तो आ हो गया, बट इसको आ बनाने के लिए क्या इसमें एक और अलिफ जोड़ देंगे? नहीं, आप अभी तो मैं बताई ना, यहाँ पर अलिफ में मद लगाएंगे तब आ होगा, तो अलिफ में मद जोड़ देंगे, प्लस क, क को उर्दू में काफ कहते हैं, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं। अब देखिए अलिफ में मद जोड़कर आ बनाइए सबसे पहले, तो अलिफ के ऊपर क्या लगा दिए, मद लगा दिए, तो ये अलिफ के ऊपर मद लगकर आ हो गया। उसके बाद से कर, काफ में र जोड़ दीजिए, ठीक है ना, तो ये हो गया काफ, और इसी के लास्ट में इस तरह र जोड़ दीजिए, तो आ और कर, आ कर। देखिए कितना ज़्यादा सिंपल है। तो ये ऐसे शब्द थे जिसके शुरुआत में, शुरू वाले अक्षर में, पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा थी। अब उस तरह के शब्द हम लोग लिखने जा रहे हैं जिसके बीच वाले यानी कि दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा है। जैसे कि देखिए अनार, ठीक है ना। तो सबसे पहले सोचिए अ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो अ को उर्दू में अलिफ़ कहते हैं। तो अलिफ़ सिंपल से लिख दीजिए, एकदम आसान नहीं, अलिफ़ को लिखना तो बहुत ज़्यादा आसान होता है। तो ये अलिफ़ लिख दिए, अलिफ़ से अ हो गया, प्लस अब ना आप लोगों को लिखना है। तो सबसे पहले सोचिए नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए, ठीक है। अब ना, नून से तो ना हो गया, बट इसको ना बनाने के लिए क्या इसमें मद जोड़ेंगे? जी नहीं, अलिफ़ जोड़ेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर अलिफ़ जोड़कर ना बना देंगे। और लास्ट वाला अक्षर है र, र को उर्दू में रे कहते हैं। तो अब ये सब जुड़ जाएंगे। देखिए अलिफ़ से अ हो जाएगा तो यहाँ पर अ लिख दीजिए। अब इन दोनों को जोड़कर ना बनाइए, तो देखिए यहाँ पर बीच वाले में जोड़ा जाता है, ठीक है ना। जिस तरह यहाँ पर आप सबसे पहले शुरू शुरू में इन दोनों को जोड़ रहे थे, जैसे कि चा है, का है, छा है, सा है, धा है, सा है, ठीक है ना, तो शुरू वाले में जोड़ रहे थे। अब यही वाला चीज़ जो है ना अब बीच में होगा, ठीक है ना, अब बीच में दोनों को जोड़ते चले जाएंगे, ठीक है। तो देखिए अलिफ से अ हो गया, अब ना आप लोगों को लिखना है, यानी कि नून में अलिफ आप लोगों को जोड़ देना है। तो नून का आप लोग जानते हैं इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लिए। और इसी में आप लोग ये नून से तो ना हो गया, बट इसी में आप लोग अलिफ ऐसे जोड़ देंगे। तो देखिए नून में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, ना। तो अलिफ से अ और नून में अलिफ जुड़कर ना, और लास्ट में रे ले जाकर चिपका देना है, रे से रा। तो अलिफ से अ, नून में अलिफ जुड़कर ना और रे से रा, अनार। देखिए कितना सिंपल है। आगे बढ़िए, अचार। अचार भी लिखना आसान है। सबसे पहला अक्षर क्या है, अ। अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं, तो यहाँ पर अलिफ लिख दीजिए एकदम आसानी से, ठीक है। और उसके बाद से चा है, तो चा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो चे कहते हैं। तो यहाँ पर आराम से चे लिख दीजिए, चे लिख दिए। और उसके बाद से इसको चे से तो चा हो गया, बट चा बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे, तो अलिफ जोड़ दिए प्लस रा, रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। अब इन सबको भी जोड़ दीजिए, अचार हो जाएगा आराम से, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले अ लिखिए, तो अलिफ से तो अ हो गया। अब इन दोनों को जोड़कर चा बनाइए, च में अलिफ जोड़कर चा बनाइए। तो ये देखिए चे का जो है ना इतना ही पार्ट उठता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। ये चे से च हो गया और इसी में आप इस तरह अलिफ जोड़ दिए, तो चे में अलिफ जुड़कर चा हो गया, प्लस र यानी कि रे को ले जाकर लास्ट में चिपका देना है, ठीक है ना। तो ये हो गया अ, चे में अलिफ जुड़कर चा और रे से र, अचार, ठीक है। आगे बढ़िए, नमाज। नमाज सबसे पहला अक्षर क्या है, नौ। नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, नून। तो यहाँ पर लिखिए नून, ठीक, प्लस माँ है, तो माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, तो यहाँ पर मीम लिखिए, यहाँ पर फटाफट। मीम से तो माँ हो गया, बट इसको माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ज़। ज़ के नीचे बिंदु है, यानी कि इसमें ज़े का यूज़ होगा, जीम का यूज़ नहीं होगा, ज़े का। तो यहाँ पर लिखिए ज़े, ठीक है।
अब ये सब जुड़कर नमाज आराम से लिखा जाएगा। जोड़िए सबको। ये देखिए नून है तो नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए नून का इतना ही पार्ट उठा लिए, ध्यान से देखिएगा, नून का इतना ही पार्ट, नून से ना हो गया। अब माँ आप लोगों को मीम में अलिफ जुड़कर माँ बनाना है। अब देखिए ये जो मीम का इतना ही पार्ट है ना, इतना ही पार्ट, इतना ही पार्ट यहीं पर नून में जोड़ देना है, ये हो गया मीम। देख रहे हैं इतना ही पार्ट ऐसे ऐसे, ठीक है ना। तो नून भी हो गया और इसी में मीम भी जुड़ गया, न और माँ हो गया। बट हम लोगों को माँ करना है ना, न माँ, तो अब इसी में क्या करेंगे, ऐसे अलिफ जोड़ देंगे, तो नून से न हो गया और इसी मीम में इस तरह अलिफ जुड़कर माँ हो गया और जे लास्ट में ले जाकर चिपका दीजिए, तो जे से ज, तो नमाज। फिर से एक बार मैं दोबारा लिख कर दिखा देती हूँ। देखिए नून से इस तरह न हो गया, एक मिनट, ये नून से ना हो गया और इसी पे यहाँ पर ऐसे जो है ना मीम हो जाएगा, ये वाला मीम, तो यहाँ पर मीम हो गया और इसी में आप लोग अलिफ जोड़ देंगे, तो नून से ना और मीम में अलिफ जुड़कर माँ और जे से ज़, तो ये हो गया नमाज। देखिए इस तरह नमाज लिखा जाता है। आगे बढ़िए अजान। अजान लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं तो अलिफ लिख दीजिए। ज़, ज़ को उर्दू में ज़ाल कहते हैं, यहाँ पर ज़ाल लिख दीजिए। प्लस ज़ा करना है ना तो इसमें भी अलिफ जोड़कर ज़ा बना देंगे और ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो अब सबको जोड़ दीजिए। अलिफ से अ हो गया और ज़ाल में अलिफ जोड़कर ज़ा बनाएंगे ना तो ज़ाल में अलिफ जोड़ दीजिए, बस ले जाकर दोनों को पास में चिपका देना है। तो ये ज़ाल में अलिफ जोड़कर ज़ा हो गया और नून में ले नून को जो है ना लास्ट में ले जाकर चिपका देना है, तो ये हो गया नून से ना। अलिफ से अ, ज़ाल में अलिफ जुड़कर जा हो गया और नून से ना, अजान। ठीक, आगे बढ़िए तबाह। तबाह में सबसे पहला अक्षर त, त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, ठीक है ना। और उसके बाद से बा, बा को उर्दू में क्या कहते हैं, बे कहते हैं, तो यहाँ पर बे से ब हो गया, बट इसको बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए ये जो ते है इतना ही पार्ट उठाइए, ये हो गया ते से त, ठीक है ना। अब इसी में ये बे है ना, इसको इतना ही लिखेंगे, ये देखिए सिर्फ इतना ही पार्ट, देखिए ये, तो ये हो गया बे, नीचे बिंदु है, ये बिंदु दे दी हूँ। देखिए ये वाला ते लिखा गया इस तरह, ते से त, ये वाला, ठीक है। और इसी में एक और ये बे जोड़ दिए, तो ये हो गया त और ब, त और तब हो गया। लेकिन हमको तबा लिखना है ना, यानी कि इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो ते से त हो गया और बे में अलिफ जोड़कर बा हो गया और ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो ये जो गोल वाला है यहाँ पर लास्ट में आकर चिपक जाएगा, ठीक है ना। अच्छा से लिख दूँ हे, ये देखिए, तो ते से त, बे में अलिफ जोड़कर बा और हे से ह, तबाह, ठीक है ना। देखिए कितना सिंपल है। ये जो ते था यहाँ पर जुड़ गया, यहाँ पर आ, मतलब इसका इतना ही पार्ट उठा और इसी में बे जुड़ गया, ये बे, और उसके बाद इसी बे में अलिफ जुड़ गया, बे में अलिफ जुड़कर बा हो गया और हे से हा, तबाह। ठीक, आगे बढ़िए कमाल। कमाल सबसे पहला अक्षर क है, क को उर्दू में काफ कहते हैं तो काफ लिखिए। प्लस माँ है यानी कि माँ, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए। प्लस माँ, मीम से तो माँ हो गया, बट माँ बना, माँ बनाने के लिए अलिफ लिखेंगे, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब सबको जोड़ दीजिए, क का इतना ही पार्ट उठाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया काफ से क। अब देखिए इसी काफ में ये मीम जोड़ देना है। ये देखिए यहाँ पर ये जो मीम का इतना वाला पार्ट है ना, बिंदु वाला, यहाँ पर ऐसे कर देंगे इतना वाला पार्ट, ठीक है। तो ये देखिए ये मीम से माँ हो गया। अब इसको माँ बनाना है ना, मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाना है ना, तो इसी में ये अलिफ जोड़ दीजिए। तो देखिए काफ से क भी हो गया और इसी में मीम में अलिफ भी जुड़ गया, तो माँ भी हो गया। अब लास्ट में ये जो लाम है ल को ले जाकर चिपका देना है, तो ये हो गया आप लोग का कमाल, ठीक है। आगे बढ़िए, जहाज़, थोड़ा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। ज, यहाँ पर देखिए नीचे बिंदु नहीं है, ज के नीचे बिंदु नहीं है, तो इसमें जो ज यूज, उर्दू का ज यूज़ करेंगे वो होगा जीम, ठीक है ना। तो जीम से ज हो गया, प्लस हा, हा को उर्दू में हे कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए छोटी है, प्लस हे से तो हा हो गया, बट हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ये देखिए ये ज़ है, ज़ के नीचे बिंदु है, तो इसके लिए आप ज़े का यूज़ करेंगे, तो ये ज़े हो गया, ठीक है। जब नीचे बिंदु नहीं रहता है तो ये जिम का यूज़ किया जाता है, अगर नीचे बिंदु रहता है तो ज़े का यूज़ किया जाता है, नहीं तो ज़ो का यूज़ किया जाता है, नहीं तो ज़ाल का यूज़ किया जाता है, और नहीं तो आप ज़्वाद का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ज़े का यूज़ हुआ है, ठीक है ना। अब देखिए ये जिम का इतना ही पार्ट उठाइए, जिम से तो जा हो गया, ये देखिए जिम से जा हो गया। अब हा, इन दोनों को जोड़ना है, हे में अलिफ जोड़कर हा बनाना है। तो अब मैं आप लोगों को बताई हूँ कि ये वाला जो गोल वाला हे है, अंडा वाला हे, यानी कि इसको छोटी हे बोला जाता है, बट आपको समझाने के लिए गोल वाला है बोल रही हूँ। तो ये जो छोटी हे है ये किसी दूसरे हर्फ में जुड़ती है ना, तो ये अपना शक्ल चेंज करके ऐसे हो जाती है। मैं आप लोगों को बताई थी, कितना बार भी बता चुकी हूँ। अपना शकल, ये इसका गोल वाला शकल है ना, ये अपना शकल चेंज करके ऐसे और नीचे ऐसे हो जाती है। ये जो नीचे सिक्स की तरह लिखा जाता है, ठीक है ना, तो ऐसे हो जाती है। तो यहाँ पर भी ये वही करेगी, ये वाला जो हे है अब जे में, ये जिम में जुड़ेगा तो अपना शकल चेंज कर लेगी ये हे, और इस तरह होकर ऐसे हो जाएगी, ठीक है ना। देखिए ये जिम से जा हो गया, जिम से जा हो गया, और इसी में ये हे है ऐसे हो गई। तो जिम से जा हो गया और इसी में हे से हा हो गया, और इसी में आप क्या कीजिए अलिफ जोड़ दीजिए, इसी हे में आप अलिफ जोड़ दीजिए, तो हे में अलिफ जुड़कर हा हो गया। तो जिम से जा, हे में अलिफ जुड़कर, देखिए ये हे है, यहाँ पर गोल हे है, बट मैं आपको बताई ना ये शकल चेंज करके ऐसे हो जाता है। तो देखिए हे में अलिफ जुड़कर हा हो गया, तो जिम से जा, हे में अलिफ जुड़कर हा, और जे से ज, तो जहाज, जहाज़, ये जिम से ज और हे में अलिफ जुड़कर हा और जे से ज, जहाज़। आगे बढ़िए हयात, हयात में ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो यहाँ पर हे लिख दीजिए, प्लस या, या, या को उर्दू में क्या कहते हैं, छोटी ये, यहाँ पर लिख दीजिए ये, प्लस ये से तो या हो गया, बट इसको या बनाना है तो इसमें अलिफ जोड़ेंगे, प्लस त, त को उर्दू में ते कहते हैं। अब थोड़ा यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो हे है यहाँ पर इतना ही पार्ट लिख दीजिए हे का, हे से ह हो गया। अब ये जो ये है ना, ये ये अब ये अपना शकल चेंज कर कर जब यहाँ पर जुड़ेगी ना हे में, तो ये इस तरह का रूप ले लेगी, ठीक है ना, बस इस तरह, और दो ठो नीचे बिंदु, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी, यहाँ पर ऐसे, तो ये य से ये से य हो गया। अब हमको या बनाना है ना, ये य से ये से य हो गया, हमको या बनाना है तो इसमें अलिफ एक और ले जाकर जोड़ देंगे, तो य में अलिफ जोड़कर या हो गया, हे से ह और य में अलिफ जोड़कर या, और लास्ट में ये त जो है ना ले जाकर ऐसे जोड़ देना है, ते से त, तो ह या प्लस त हयात। ठीक, एक चीज़ आप देख, मतलब एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हैं कि नहीं, सभी हर्फ सभी शब्द में जितना भी लास्ट वाला जो अक्षर है वो पूरा का पूरा लिखा जाए। जैसे कि अनार में जो लास्ट वाला अक्षर है र, पूरा का पूरा र यानी कि रे लिखा है। लास्ट का ये जो न है पूरा का पूरा नून लिखाया है, ह है पूरा का पूरा हे लिखाया है, ल है पूरा का पूरा ल, ज है कि पूरा का पूरा जे, फिर त है तो पूरा का पूरा तेर, यानी कि लास्ट वाला जो अक्षर होता है ना वो पूरा का पूरा लिखाता है। इसमें भी उसी तरह हुआ था, न में पूरा का पूरा नून, ड़ में पूरा का पूरा ड़े, ठीक है ना, र में पूरा का पूरा रे, और काफ क का लास्ट में क है तो पूरा का पूरा लास्ट में काफ, तो लास्ट वाला जो अक्षर है वो पूरा का पूरा लिखा जाता है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, जमाल। जमाल में सबसे पहला अक्षर ज है तो ज को उर्दू में जीम कहते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए जीम प्लस म, म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम से तो म हो गया, बट इसको माँ बनाना है ना तो इसको अलिफ जोड़ देंगे, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं। अब जोड़ दीजिए, देखिए जिम का इतना ही पार्ट उठता है तो जिम का इतना ही पार्ट उठा लीजिए, जिम से ज, और इसी में ये जो मीम है ना, मीम का बिंदु वाला पार्ट यहाँ पर ऐसे जोड़ दीजिए ऐसे करके, तो ये मीम से म हो गया, प्लस इसी में अब मीम से म हो गया ना, बट इसको माँ बनाना है क्योंकि ज माँ है, तो माँ बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ देंगे इसी मीम में, तो इसी मीम में अलिफ जुड़ गया, तो जिम से ज और मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया, और ये लाम जो है ना ला, लास्ट में जाकर इसे चिपक जाएगा, तो लाम से ला, ज माँ और ला, जमाल। ठीक, आगे बढ़िए, डकार। डाल, ड को उर्दू में डाल कहते हैं, तो यहाँ पर डाल लिख दीजिए, प्लस क, क को उर्दू में क्या कहते हैं तो काफ कहते हैं, तो काफ से तो क हो गया, बट का है ना यहाँ पर, तो का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं। अब सबको जोड़ दीजिए, ये जो ड है, ड का पूरा का पूरा ड लिख दीजिए। अब का, इन दोनों को जोड़ना है, का बनाना है, काफ में अलिफ जोड़कर का बनाना है, तो देखिए इतना ही पार्ट उठाएंगे आप, देखिए ये हो गया। और ये जो सीधा वाला भाग है ना, अब यहाँ पर गोल हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये काफ से क हो गया और इसी में आप अलिफ ऐसे जोड़ देंगे, ये वाला अलिफ ऐसे जोड़ दिए, ठीक है ना। तो डाल से ड, काफ में अलिफ जोड़कर का हो गया और लास्ट में रे से र, तो डकार, ठीक। आगे बढ़िए, तलाश। शुरू वाला यानी कि पहला वाला अक्षर जो है वो त है, तो त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिख दीजिए, प्लस ला, ला को उर्दू में लाम कहते हैं, ठीक है ना। थोड़ा लंबा हो गया, ल ये हो गया, लाम से ला, बट इसको ला बनाना है तो अलिफ जोड़ेंगे प्लस श, श को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं क्योंकि ये तलाबे श है ना, तो ये हो गया आप लोग का बड़ी शीन। अब सबको जोड़कर तलाश आसानी से लिखा जाएगा। अब जुड़ेंगे कैसे, देखिए ये ते का जो है ना इतना ही पार्ट उठाइए, ते का इतना पार्ट उठा लिए, ते से त हो गया। अब ये जो लाम है ना, लाम का इतना पार्ट लाकर यहाँ पर जोड़िए। अब इन लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाना है, तो देखिए कैसे ला बनेगा। इस ते में है ना, इसी ते में लाम ऐसे जुड़ जाएगा। देखिए सिर्फ इतना ही पार्ट देख रहे हैं, सिर्फ इतना ही पार्ट, इतना ही पार्ट उठा है लाम का, तो लाम से ला हो गया, ते से ता और लाम से ला, बट हमको ला बनाना है ना, तो इसी में ये जो अलिफ है यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ दिए, तो ते से ता हो गया, लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, और लास्ट में ये जो शीन है पूरा का पूरा लाकर ले जाकर चिपका दिया जाएगा, ठीक है ना। तो शीन से श का तलाश। आगे बढ़िए, लगाओ। लगाओ में सबसे पहला अक्षर लाम, तो लाम से ला, ठीक है ना। गा, ग है तो ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो यहाँ पर आराम से गाफ लिख दीजिए, प्लस इसको गाफ से गा हो गया, गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस व, व को उर्दू में वाव कहते हैं, ठीक है। अब सबको जोड़ दीजिए, जोड़ेंगे कैसे, देखिए ये लाम का इतना ही पार्ट उठाइए, लाम का इतना ही पार्ट उठा लिए, ठीक है, लाम से ला हो गया। गाफ है यहाँ पर आकर, और यहाँ पर ये जो सीधा वाला भाग है अब यहाँ पर ये गोल ऐसे हो जाएगा। देखिए ये गाफ आकर ऐसे ये गोल हो गया, ये लाम से तो ला हो गया, ये ल हो गया, लाम से ल। अब इसी में ये जो गाफ है, गाफ से ग, ये आकर इसी के में आकर इसी लाम में आकर जुड़ गया, तो लाम से ला और गाफ से गा, बट हमको गा बनाना है, तो इसी में आप क्या करेंगे, ये जो गोल वाला पार्ट है इसी में आकर ऐसे अलिफ जोड़ देंगे, तो लाम से ला, गाफ में अलिफ जुड़कर गा और वाव से वा, लगाओ। एक मिनट थोड़ा अच्छा से फिर से दोबारा आप लिख कर बता दे रही हूँ। देखिए ये लाम से ला हो गया, और ये जो गाफ है, गाफ का इतना पार्ट उठेगा, तो गाफ का इतना पार्ट उठेगा, तो ये जो सीधा वाला भाग है बस यहाँ पर गोल हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर गोल कर दीजिए और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो लाम से गा गाफ, लाम से ला, गाफ में अलिफ जुड़कर गा हो गया और वाव से वा, तो ये हो गया लगाओ, ठीक है। तो ये ऐसे शब्द थे जिसके बीच में आ की मात्रा थी। अब यहाँ पर देखिए ये ऐसे शब्द हैं जिसके लास्ट वाले यानी कि तीसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा है, जैसे कि कमरा। कमरा में सबसे पहला अक्षर है क, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, फटाफट लिखिए। म, म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए। प्लस रा है ना, तो सबसे पहले सोचिए कि रा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो रा को उर्दू में रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। रे से तो रा हो गया, बट रा बनाना है ना हम लोगों को, कमरा है तो, तो इसमें अलिफ जोड़ देंगे। अब ये सब जुड़कर कमरा आसानी से लिखा जा सकता है। तो देखिए कैसे जुड़ेंगे सब। काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, आप लोग जानते हैं, तो काफ का इतना ही पार्ट उठा दिए, काफ से तो क हो गया। अब ये जो मीम का ये गोल वाला बिंदु वाला पार्ट है ना, यहीं पर आकर ऐसे हो जाएगा, ठीक है ना। देख रहे हैं ये बिंदु वाला पार्ट यहीं पर जुड़ गया है, तो काफ से क हो गया, मीम से म हो गया, कम हो गया। अब लास्ट में रा जोड़ देना है, यानी कि रे में अलिफ जोड़ना है, तो ये जो रे है यहीं पर आकर ऐसे जुड़ जाएगा। और अब क म र कमर हो गया, बट हमको कमरा लिखना है ना भाई, तो कमरा लिखने के लिए लास्ट में इस रे में अलिफ तो जोड़ना पड़ेगा, तो ये अलिफ जो है ना लास्ट में ले जाकर रे के साथ जोड़ दीजिए, तो ये रे में अलिफ जुड़ गया, तो रे में अलिफ जुड़कर रा हो गया, तो क म और रे में अलिफ जुड़कर रा, तो कमरा। तो अब यहाँ पर देखिए सलमा, अगला शब्द है सलमा। तो सलमा में सबसे पहला अक्षर है स, स को उर्दू में सीन कहते हैं तो सीन लिख दीजिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं तो लाम लिख दीजिए, प्लस माँ है तो पहले सोचिए माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम से माँ हो गया, बट माँ बनाना है तो अलिफ जोड़ेंगे, ठीक है। अब सब जुड़ेगा। देखिए सलमा लिखने के लिए अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सीन का इतना ही पार्ट उठता है, आप लोग जानते हैं, तो सीन से स हो गया। अब ल, ये जो लाम है सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर सल बनाइए, फिर माँ बनाइएगा, ठीक है ना। तो ये लाम जो है ये जाकर सीन में जुड़ जाएगा, सिर्फ इतना ही पार्ट। तो देखिए ऐसे सीन से स और इसी में लाम जो है ऐसे आकर जुड़ गया, ठीक। अब माँ लिखना है तो ये जो मीम है बिंदु वाला पार्ट, मीम का ये गोल वाला यहाँ पर ऐसे आ जाएगा और इसी में जुड़ जाएगा। तो सीन से सौ, लाम से ल, मीम से म, बट सलम थोड़ो ना हम लोग को लिखना है, सलमा लिखना है, यानी कि मीम में अलिफ जोड़ना पड़ेगा माँ बनाने के लिए। तो ये जो मीम का ये जो निकला है पार्ट, इसी में आप लोग अलिफ जोड़ देंगे, तो मीम में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, माँ हो गया। तो सीन से सौ, लाम से ल, मीम में अलिफ जुड़कर माँ, सलमा, ठीक। आगे बढ़िए कलमा, बिल्कुल उसी तरह लिखाएगा जिस तरह सलमा लिखे उसी तरह कलमा लिखाएगा, बट यहाँ पर सिर्फ क आ गया है, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, प्लस लाम को ल को उर्दू में लाम कहते हैं, प्लस म को, अब यहाँ पर म है ना तो म को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम से म हो गया, बट माँ बनाना है तो अलिफ जोड़ देंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए काफ, सबसे पहले काफ का इतना पार्ट उठाइए, कलमा सबको जोड़ने के लिए, कलमा बनाने के लिए काफ का इतना पार्ट उठाएंगे। तो ये देखिए ये हो गया। अब ये जो सीधा वाला पार्ट है अब यहाँ पर ऐसे गोल हो जाएगा ऐसे, तो ये हो गया काफ से क, यही वाला है काफ, बस यहाँ पर गोल बन गया है, ठीक है। तो काफ से क, ठीक है। और लाम, अब इसमें लाम जोड़ना है तो लाम आसानी से इतना जोड़ दीजिए ऐसे, ठीक है ना, ये लाम हो गया, ध्यान दीजिए। तो काफ से क हो गया और इसी में ये लाम जुड़ गया, लाम से ल, और ये जो मीम का बिंदु वाला पार्ट है ये यहीं पर ऐसे आकर ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये तो सिर्फ काफ से क और लाम से ल और मीम से माँ हुआ है, बट हमको लास्ट में माँ बनाना है ना, तो माँ लिखने के लिए इसी में आप लोग अलिफ जोड़ देंगे, तो मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो जाएगा, ठीक है। तो काफ से क, लाम से ल, कल हो गया, और मीम में अलिफ जुड़कर, मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया, तो कल प्लस माँ, कलमा, ठीक है। और वैसे जो है ना उर्दू में इस तरह का कलमा नहीं होता है, उर्दू में कलमा ऐसे लिखा जाता है। मैं आप लोग लास्ट में ये जो अलिफ जुड़ रहा है ना, वो अलिफ नहीं जुड़ता है, हे जुड़ता है, ठीक है। तो वो बात की बात है, बट यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। सलमा भी जो है ना, सलमा, ये सलमा, इसमें के लास्ट में अलिफ नहीं होता है, हे होता है इस तरह। कलमा भी लास्ट में जो है ना ये हे होता है, ठीक है। बट यहाँ पर मैं आप लोगों को इनिशियल पोजीशन पर सिखा रही हूँ, तो आप समझ लीजिए कि मतलब मान लीजिए आप लिख सकते हैं अलिफ, बट कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा उर्दू में इस तरह सलमा लिखा जाता है और कलमा लिखा जाता है। अगर आप सीख रहे हैं तो इस तरह लिख ही देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सीखने के लिए एक तरह से बात है, बट आगे से ध्यान रखिएगा कलमा और सलमा इस तरह लिखा जाता है। आगे बढ़िए, सबका, सबका में सबसे पहला अक्षर है स, स को उर्दू में सीन कहते हैं तो सीन लिख दीजिए, प्लस ब, ब को उर्दू में बे कहते हैं, प्लस का है तो क को उर्दू में क्या कहते हैं, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर का लिख दीजिए, यानी कि सॉरी क लिख दीजिए, और क को का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब जोड़िए सबको, सीन में पहले बे जोड़कर सब बनाइए, ठीक है ना, तो सब बनाइए। सीन का इतना ही पार्ट उठता है और इसी में क्या किए आप बे जोड़ दिए, सीन से स और बे जुड़कर सब हो गया। अब इन दोनों को जोड़िए, का बना दीजिए, तो काफ का इतना ही पार्ट उठाकर और ये गोल वाला लगा देना है, जो सीधा वाला भाग है ये गोल वाला चांद वाला भाग, और इसी में अलिफ जोड़ देना है। तो सीन में बे जुड़कर सब हो गया और काफ में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, का, तो सब प्लस का, सब का। आगे बढ़िए, पहला, पहला में सबसे पहला अक्षर है प, प को उर्दू में पे कहते हैं, प्लस ल ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस ला, लाम को उर्दू में सॉरी ला को उर्दू में लाम कहते हैं, तो यहाँ पर लाम लिख दिए, बट लाम से तो ला हो गया, यहाँ पर ला लिखना है तो अलिफ जोड़ेंगे लास्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब पहले इन दोनों को जोड़कर पह लिखिए और फिर उसके बाद से ला जोड़िएगा। अब देखिए इन दोनों को जोड़ने के लिए जो पे है इतना ही पार्ट उठेगा, पे से तो ये प हो गया। और मैं आप लोग को बताइए जो गोल वाला हे है किसी दूसरे हर्फ में जुड़ता है तो ये अपना शक्ल चेंज कर कर ऐसा शक्ल बना लेता है, बताई थी ना अभी, तो बिल्कुल उसी तरह ये यहाँ पर भी करेगा, यहाँ पर भी अपना शक्ल चेंज कर कर ऐसा कर लेगा, ठीक है ना। तो पे से प और इसी में ह जुड़ गया तो प हो गया। अब ला, इन दोनों को जोड़ना है तो ये जो लाम है ना इसका इतना ही पार्ट उठकर यहाँ पर ऐसे लग जाएगा, ठीक है ना। देखिए इसी में पे है, पे से प भी है और इसी में ये जो हे है अपना शकल चेंज कर कर इस तरह हे बन गया है, तो हे से ह प्लस इसी में ये जो लाम का इतना पार्ट है, लाम का इतना पार्ट आ गया है ल। अब हम लोगों को ये तो पहल हो गया ना, अब इसमें ला जोड़ना है ना, यानी कि अलिफ जोड़ना है ना, तभी ना पहला होगा। तो ये जो अलिफ है बस इसी लाम में ले जाकर जोड़ देना है। तो देखिए पे से प और हे से ह, प हो गया और लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, तो पहला। ठीक, आगे बढ़िए बहना। बहना में सबसे पहला अक्षर क्या है? ब। ब को उर्दू में बे कहते हैं, प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस न, न को उर्दू में नून कहते हैं, बट हम ना बनाना है ना तो नून में अलिफ जोड़ देंगे। ठीक, अब देखिए बे का इतना ही पार्ट उठाइए। सबसे पहले बे और ब यानी भ, सॉरी ब और ह को जोड़िए, ब पहले बह बनाइए। ठीक है, तो ब यहाँ पर लिख दीजिए, ब का इतना ही पार्ट ब हो गया प्लस ह। अब मैं आप लोग को क्या बताइए, अभी ये जो हे वाला हे है ये अपना शकल चेंज करके ऐसे बना लेता है शकल, तो यहाँ पर भी वो यही, यहाँ पर भी यही होगा, ये वाला जो हे है इस तरह शकल चेंज कर कर ये हो जाएगा। ठीक है, तो बे से ब हो गया और हे से ह हो गया, ब हो गया। अब ना बनाना है तो न का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो न का इतना ही पार्ट उठेगा, देख रहे हैं इतना ही पार्ट। तो ये देखिए नून से ना हो गया और इसी में लास्ट में अलिफ जुड़ जाएगा, तो नून में अलिफ जुड़ कर ना हो गया। तो ध्यान दीजिए बे से ब और हे से ह, ब हो गया और इसी में ये नून है, ये जो निकला कोनी वाला पार्ट है यहाँ पर है, तो नून से ना और इसी नून में ये अलिफ जुड़ गया है, तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया, तो बह प्लस ना, बहना। ठीक है, आगे बढ़िए सहना। सहना बस जिस तरह बहना लिखे थे उसी तरह सहना लिखाएगा, बस यहाँ पर स है तो स को उर्दू में सीन कहते हैं, तो सीन लिख दीजिए, और ह को उर्दू में है प्लस न को उर्दू में नून, और नून से मतलब ना होता है तो ना से ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए जिस तरह यहाँ पर बे में हे जोड़े थे, अब यहाँ पर से में हे जोड़ेंगे तब ना स होगा। तो देखिए सीन में ये हे जोड़ दिए, सीन से स और ये वाला जो हे है अपना शकल चेंज करके ये वाले रूप में आ गया, तो सीन से स हे से ह, सह हो गया सह। अब उसके बाद से ना जोड़ना है, तो ना ये जो नून का है इतना ही पार्ट उठाइए और यहाँ पर ऐसे कर दीजिए, तो ये नून से ना हो गया, बट इसमें अलिफ जोड़कर ना बनाना है तो अलिफ जोड़कर ना बना दीजिए। तो सीन में हे जुड़कर सह हो गया और नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, तो सह ना। आगे बढ़िए डरना, ये लिखना बहुत ज़्यादा आसान है और सबसे बोलते बोलते थक गई हूँ, बट जो भी मतलब।
हाँ, आगे है डरना। मतलब उस वक्त से बोलते बोलते थोड़ा थक गई हूँ, बट थोड़ी गड़बड़ी होती है तो आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। डरना, आगे है डरना। डरना में जो सबसे पहला, आगे है डरना। डरना में सबसे पहला अक्षर है ड। ड को उर्दू में डाल कहते हैं, तो यहाँ पर डाल लिख दीजिए आराम से। डाल से ड हो गया। अब र है, र है तो र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं। नून से तो ना हो गया, बट ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, ठीक है। अब सबको जोड़िए। ये देखिए, पहले डाल में यानी कि ड में र यानी कि रे जोड़ दीजिए। पहले डर लिखिए, तो डाल में रे जोड़कर ये हो गया डर, ठीक है। ये डर लिख दिए। अब ना जोड़ देना है लास्ट में, यानी कि नून में जो है ना अलिफ जोड़ देना है। तो ये देखिए, ये हो गया आप लोगों का नून, इतना ही पार्ट नून, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया। तो डाल में रे जुड़कर डर और नून में अलिफ जुड़कर ना, तो डर प्लस ना, डरना, ठीक। आगे बढ़िए, मरना। मरना में सबसे पहला अक्षर है म। म को उर्दू में कहते हैं मीम, तो मीम लिख दीजिए। र को उर्दू में रे प्लस न को उर्दू में नून और ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। अब ये आसानी से लिखा जा सकता है। देखिए ये जो मीम है, मीम का इतना ही पार्ट उठाइए। पहले मीम में रे जुड़कर मर लिखिए, उसके बाद ना जोड़िएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले मीम में रे जोड़िए, ये हो गया आप लोगों का मीम, इतना पार्ट उठा लिए और इसी में रे जोड़ दिए तो ये हो गया मर, मर हो गया। अब उसके बाद से आप लोगों को ना लिखना है, तो नून में अलिफ जोड़िए, तो देखिए ये हो गया आप लोगों का नून, इतना ही पार्ट, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ना, तो मर प्लस ना, मरना। उस, उसके बाद है गहना। गहना में सबसे पहला अक्षर है ग, तो ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस न, न को उर्दू में नून कहते हैं, और इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए, ठीक है। अब देखिए गाफ का इतना ही पार्ट उठता है, तो गाफ का इतना ही पार्ट उठा लिए, ठीक है ना। गाफ से तो ग हो गया, अब इसी में ह जुड़ेगा तब ना गह होगा, उसके बाद ना जोड़ेंगे आप लोग। तो गाफ में सबसे पहले ह जोड़िए। अभी मैं आप लोग को क्या बताई, हे में हे जो है अपना शकल चेंज करके ऐसे हो जाता है, तो यहाँ पर भी वो ऐसे ही होगा, अपना शकल चेंज करके गाफ से ग हो गया और हे से ह हो गया, गह हो गया। अब ये जो नून है इतना ही पार्ट उठेगा और इस तरह हो जाएगा, तो ये नून से ना हो गया और इसी में लास्ट में अलिफ जुड़ जाएगा, नून में, नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया। तो गाफ से ग, हे से ह गह, नून में अलिफ जुड़कर ना, तो गहना, ठीक। एक बार फिर से लिख कर बता दूँ, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, एक बार फिर से लिख कर बता दे रही हूँ। उस वक्त से लगातार बोलते बोलते थक जाता है इंसान, बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों के लिए इतना मेहनत तो बनता है। गाफ से ग और हे से ह, ये हो गया हे से ह, और इसी में नून ऐसे जोड़ दिए, गह हो गया। और नून से, नून में आप क्या जोड़ देंगे, इस तरह अलिफ जोड़ देंगे, नून में अलिफ जोड़ कर ना, तो गह प्लस ना, गहना। ठीक, आगे बढ़िए जगना। तो जगना में सबसे पहला अक्षर है ज। ज को उर्दू में जिम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट जिम लिख दीजिए। प्लस ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो गाफ लिख दीजिए। न, न को उर्दू में नून कहते हैं, बट इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ठीक है, एक मिनट थोड़ा गहना को और ऊपर लिख दे, हाँ, ये ऊपर हो गया तभी ना ये यहाँ पर लिखा जाएगा, क्योंकि जगह नहीं, स्पेस नहीं था। तो देखिए अब इसको जगना लिखिए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर जग बनाइए, उसके बाद ना बनाइएगा। ठीक है, तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए जग, ये देखिए इतना पार्ट जिम का, तो ये जिम से ज हो गया। अब इसी में गाफ जोड़िए, गाफ का इतना ही पार्ट, तो देखिए इतना पार्ट आप जोड़ दिए, देख रहे हैं ये दो ठो, ये जो लकीर था वो खींच दिए और ये हो गया आप लोग का गाफ। तो जिम में गाफ जुड़कर जग हो गया। अब आप लोग को ना जोड़ देना है, तो ये देखिए ये जो नून का इतना ही पार्ट है ना, यहीं पर ऐसे आ जाएगा। तो देखिए जा, जिम से ज और गाफ से ग, जग हो गया और यहीं पर नून आ गया। यहाँ पर ये वाला भाग है ना शुरू का, ये नून आ गया और इसी नून में आप क्या जोड़ देंगे, अलिफ जोड़ देंगे। तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, तो जग प्लस ना, जगना। आगे बढ़िए तलना। तलना में सबसे पहला अक्षर त है, त को उर्दू में ते कहते हैं, प्लस ल को उर्दू में लाम कहते हैं, न को उर्दू में नून कहते हैं, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले इन दोनों त और ल को जोड़कर तल बनाइए। कैसे जोड़ेंगे, ये जो त है इतना पार्ट उठाएंगे, त हो गया, और इसी लाम का इतना पार्ट उठा लेंगे, तो ये देखिए ये लाम तल हो गया है ना, ते से त और लाम से ल, तल हो गया। अब लास्ट में ना जोड़ देना है, तो ना का इतना ही पार्ट उठाइए, ठीक, ये ना का इतना ही पार्ट उठा दिए, ठीक, और इसी नून में यानी नौ में अलिफ जोड़ दिए, तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया। तो ते से त लाम से ल तल हो गया और नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, तो तलना। आगे बढ़िए जलवा। जलवा में सबसे पहला अक्षर ज, ज को उर्दू में जिम कहते हैं, प्लस ल को उर्दू में लाम कहते हैं, प्लस व को उर्दू में वाव कहते हैं, और वाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ठीक है, अब जोड़िए सबको। जिम में सबसे पहले लाम जोड़कर जल बनाइए, तो देखिए ये जिम हो गया और इसी में लाम जोड़ दिए, जल हो गया। अब वाह लिखना है आप लोगों को, तो ये जो वाव है ना इसी में आकर ऐसे जुड़ जाएगा। जिम से ज लाम से ल जल, और जल का ये जो निकला था कोना वाला भाग, इसी में वाव जोड़ दिए, तो जल और वाव जुड़कर अब जल जलाओ थोड़ा ना लिखना है, वाह लिखना है, लास्ट में वाह है, तो वाह लिखने के लिए यानी कि वाह बनाने के लिए इस वाह में अलिफ इस तरह जोड़ दीजिए, बस अलिफ ले जाकर लास्ट में चिपका देना है। ठीक है, तो ये हो गया जिम से ज लाम से ल जल, और वाह में अलिफ जोड़कर वाह, जलवा। लेकिन उर्दू में जलवा इस तरह नहीं लिखा जाता है। उर्दू में जलवा जो है ना इस तरह लिखा जाता है, लास्ट में हे हो जाता है क्योंकि जलवा ना लिखा जाता है, जलवा होता है, ठीक है, जलवा, ठीक है। तो ये हो गया, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। वैसे हिंदी में जलवा ही पढ़ा जाता है बट उर्दू में जलवा होता है, ठीक। तो ये था तीन अक्षर से मिलकर बने वैसे मतलब शब्द जिसके शुरू में यानी कि पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा थी, बीच वाले अक्षर में आ की मात्रा थी और लास्ट यानी कि तीसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा थी। अब हम कुछ और भी शब्द देख लेते हैं जिसके लास्ट वाले में और बीच वाले में भी आ की मात्रा होती है और शुरू वाले और बीच वाले में भी आ की मात्रा होती है। कुछ इस तरह के भी शब्द को देख लेते हैं कि उसको कैसे उर्दू में लिखा जाता है और पढ़ा जाता है, ठीक। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए आगे समझते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर तीन अक्षर से मिलकर कुछ ऐसे आ मात्रा वाले शब्द हैं जिसके शुरुआत में यानी कि पहले वाले और लास्ट वाले अक्षर में आ की मात्रा है, जैसे कि राजमा, रा में आ की मात्रा है और ज में आ की मात्रा नहीं है, लास्ट वाला जो अक्षर है माँ, उसमें आ की मात्रा है, राजमा। और कुछ ऐसे शब्द हैं जिसके दूसरे वाले अक्षर में और लास्ट वाले अक्षर में यानी कि बीच वाले और लास्ट वाले अक्षर में आ की मात्रा है। कुछ ऐसे हैं जिसके शुरू वाले और बीच वाले अक्षर में आ की मात्रा है। तो इस तरह के शब्द को कैसे हम लोग उर्दू में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं। तो राजमा, राजमा को उर्दू में कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहला अक्षर देखिए रा है। रा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो रे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट रे लिख दीजिए। अब र को, रे से तो रा हो गया, अब र को रा बनाने के लिए इस रे में अलिफ जोड़ेंगे तो अलिफ जोड़ दीजिए, प्लस ज है। ज को उर्दू में क्या कहते हैं? ज के नीचे बिंदु है तो इस ज को उर्दू में जे कहते हैं, तो यहाँ पर जे लिख दीजिए। प्लस माँ है, माँ, माँ को उर्दू में क्या कहते हैं? मीम कहते हैं। तो मीम से तो माँ हो गया, बट इसको माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टोटल मिलकर राजमा। अब जुड़ेंगे कैसे? देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल है। रे में अलिफ जुड़कर रा बनाइए, सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर रा बनाना है, तो रे में अलिफ चिपका दिए तो ये हो गया रा। और ज, जे को भी लास्ट में ले जाकर सिर्फ चिपका देना है, ठीक है ना, ज हो गया प्लस मीम। अब मीम में अलिफ जोड़ देना है, मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाएंगे तभी ना राजमा होगा। तो मीम में अलिफ जोड़िए, ये जो मीम है मीम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो मीम का इतना पार्ट उठाइए और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया। तो रे में अलिफ जुड़कर रा, जे से, जे से ज और मीम में अलिफ जुड़कर माँ, तो राजमा। अब देखिए इसके अब यहाँ पर जितने भी शब्द हैं उन सभी शब्दों में जो शुरू वाला अक्षर है उसमें अलिफ जुड़ेगा और जो लास्ट वाला अक्षर है उसमें अलिफ जुड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। अब यहाँ पर देखिए आपका, आपका में सबसे पहला अक्षर क्या है? आ। आ बनाने के लिए सबसे पहले सोचिए कि अ को अ को क्या कहते हैं, तो अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं। अब इसको आ बनाने के लिए मद जोड़ेंगे, इसको आ बनाने के लिए अलिफ थोड़ा ना जोड़ेंगे, क्योंकि आप लोगों को मैं क्या बताई, सिर्फ अलिफ को आ बनाने के लिए मद जुड़ता है। तो यहाँ पर अलिफ को आ बनाने के लिए यहाँ पर मद जोड़ देंगे। प्लस प है, प को उर्दू में क्या कहते हैं, तो प को उर्दू में पे कहते हैं, तो यहाँ पर पे लिख दीजिए। उसके बाद से ठीक से पे लिख दूँ, हाँ।
तो पे से प हो गया प्लस क है, तो क को उर्दू में क्या कहते हैं? तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। बट काफ से तो का हो गया, लेकिन का है तो का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब ये जुड़कर आपका हो जाएगा। जुड़ेंगे कैसे? सबसे पहले अलिफ में मत जोड़कर आ बना दीजिए, तो ये हो गया आ, और इसी आ में प जोड़ दीजिए, ये पे, तो ये हो जाएगा आप। अब लास्ट में ये काफ और अलिफ जोड़ देना है, तब का हो जाएगा, ठीक है ना। तो काफ में अलिफ जोड़िए, ये जो काफ का है इतना ही पार्ट उठाकर ये जो गोल है ये गोल कर देना है, यहाँ पर जो सीधा है ये गोल कर देना है और इसी में अलिफ जोड़ देना है। तो अलिफ में मत जुड़कर आ, पे से प, आप हो गया, और लास्ट में क्या जुड़ गया? काफ में अलिफ जुड़ गया तो का हो गया, ठीक। अब आगे है ताड़ना। ताड़ना में सबसे पहला अक्षर है ता। ता को यानी कि ता को उर्दू में क्या कहते हैं? तो ते कहते हैं, तो ते यहाँ पर लिख दीजिए। अब ते से ता हो गया, बट इसको ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ड़, ड़ को उर्दू में ड़े कहते हैं, ठीक, प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं, बट इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब सब जुड़ जाएंगे। देखिए सबसे पहले ते में अलिफ जोड़कर ता बनाइए। रूल यही है कि सबसे पहले जहाँ पर अलिफ जोड़ना है उसको अलिफ जोड़कर आ की मात्रा में कन्वर्ट कर दीजिए। जैसे कि रे, रे में अलिफ जोड़कर रा सबसे पहले बनाए थे, अलिफ में मत जोड़कर आ बनाए थे। इन द सेम वे सबसे पहला जो है बात यही है, सबसे पहला कंडीशन कि अलिफ जोड़कर उसकी आ की मात्रा में कन्वर्ट कीजिए। तो यहाँ पर ते में अलिफ जोड़कर सबसे पहले ता बनाइए, तो ते में अलिफ जोड़िए, ये ते का इतना ही पार्ट उठाइए, ये हो गया ते से ता, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो ये हो गया ता, ता में अलिफ जोड़कर ता प्लस ड़ा, ड़ा बस बिल्कुल जिस तरह है ना उसी तरह ड़े का ड़े लिख देना है, ये कहीं जुड़ेगा नहीं, बस चिपकेगा, यहाँ पर आकर चिपक गया है, तो ड़े से ड़ा हो गया, ता और ड़ा। अब लास्ट में ना जोड़ना है, नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, तो नून में ये जो नून का है इतना पार्ट उठाना है, ये नून से ना हो गया और इसी में अलिफ ऐसे जोड़ देना है, तो नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया। तो सबसे पहले आप ता को जोड़े, ते में अलिफ जोड़कर ता बनाए और रे का ड़े लिख दिए, यानी कि ड़ा का ड़ा हो गया, और नून में अलिफ जोड़कर ना बना दिए, नून में अलिफ जोड़कर ना, तो ता प्लस ड़ा प्लस ना, ताड़ना, ठीक। अब आगे बढ़िए लालसा। लालसा में सबसे पहला अक्षर ल है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, तो लाम से तो ला हो गया, बट इसको ला बनाना है तो इसमें एक अलिफ जोड़ देंगे तो ला हो जाएगा। फिर ल है तो फिर ल को उर्दू में ला कहते हैं, प्लस सा है, सा को उर्दू में सीन कहते हैं, सीन में एक अलिफ जोड़ दीजिए तो सा हो जाएगा। अब देखिए लालसा है तो सबसे पहले लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाना है, तो लाम में अलिफ जोड़कर सबसे पहले ला बनाइए। लाम का इतना पार्ट उठा लीजिए, उठ गया, ये लाम से ला हो गया, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया ला, ठीक। और उसके बाद से एक और ला, ला है ना, तो यहाँ पर फिर से लाम का इतना है पार्ट उठाइए, ठीक है। और इसी में ये जो सीन है, सीन का ये तीनों जो कोना है, देखिए एक दो तीन, तीन ठो नोक निकला है ना, तो तीन ठो देखिए यहाँ पर तीन ठो नोक निकाल दी हूँ मैं, एक दो तीन, देखिए एक दो तीन, तीन ठो निकल गया, तो ये हो गया सीन। ठीक, लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, फिर लाम से ला और सीन। अब इसी सीन में अलिफ जोड़ेंगे तब ना सा होगा, तो सीन में इसी सीन में अलिफ जोड़ दीजिए, तो ये हो गया सीन में अलिफ जोड़कर सा, तो लाल सा। लाम में अलिफ जोड़कर ला, लाम से ला, सीन में अलिफ जोड़कर सा, तो लाल सा। आगे बढ़िए नाचना। नाचना में सबसे पहला अक्षर है ना। ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून फटाफट लिख दीजिए। अब ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस च, च को उर्दू में चे कहते हैं, प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं, और फिर ना बनाने के लिए उसको अलिफ तो जोड़ेंगे ही। तो देखिए नाचना कैसे होगा, नून में अलिफ जोड़कर सबसे पहले ना बना दीजिए। सबसे पहला कंडीशन कि अलिफ जोड़कर उसको आ के मात्रा में कन्वर्ट कर देना है, तो नून में अलिफ जोड़कर ना बना दीजिए। तो देखिए ये हो गया आप लोगों का नून, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये हो गया ना, ठीक है। और चे, ये चे का इतना पार्ट उठा दीजिए, ये हो गया च, ना च हो गया। अब ना जोड़ना है बस, ना नून में अलिफ जोड़कर, तो नून का ये जो पार्ट है ना बस यहाँ पर ऐसे आ जाएगा, इसी चे में जुड़ जाएगा नू, और फिर नून से तो ना हो गया, नाचन हो गया। हम लोगों को नाचना लिखना है तो ना में कन्वर्ट करने के लिए इसी नून में अलिफ जोड़ देंगे, तो नून में अलिफ जोड़कर क्या हो गया ना, तो नून में अलिफ जोड़कर ना, चे से च, और फिर नून में अलिफ जोड़कर ना, नाचना, ठीक है, ना च ना, नाचना। आगे बढ़िए ढाना। ढाना में सबसे पहला अक्षर है ढा। ढा को उर्दू में क्या कहते हैं, जिस तरह डी से डा और डी एच से ढ, इन द सेम वे उर्दू में डाल से डा और डाल में एच यानी कि हे जोड़कर क्या हो जाता है, ढ होता है। उसी तरह यहाँ पर ढ लिखा जाएगा, तो ढ हो गया ये। अब यहाँ पर ढा लिखना है तो इसमें अलिफ जोड़ देंगे प्लस ह। ह को उर्दू में क्या कहते हैं, तो ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं, बट इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए ढाना, ये सब मिलकर ढाना लिखा जाएगा आराम से। तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर ढा बनाइए। ढ जो है ना जिस तरह लिखा है उसी तरह का उसी तरह लिख दीजिए। ये हो गया ढा। अब इसको ढा बनाने के लिए अलिफ तो जोड़ेंगे, तो अलिफ यहाँ पर ऐसे ले जाकर जोड़ देंगे, तो ढा में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, ढा। अब ये जो ह है, अब ये अपना शक्ल चेंज करेगा, ठीक है, और इस तरह हो जाएगा, ध्यान दीजिए इस तरह, ठीक, इसी तरह आप लोग को बनाना है। तो यहाँ पर ये जो ह है अपना शक्ल चेंज करके इस तरह बन जाएगा। मैं आप लोग को बताई भी हूँ, दो तरह से ये शक्ल चेंज करता है, या तो इस तरह शक्ल चेंज करेगा, नहीं तो इस तरह। तो यहाँ पर ये जो है ना, यहाँ पर इस तरह शक्ल चेंज किया है, ढाह, ठीक है, ये हो गया ढा। अब ना सिर्फ लास्ट में जोड़ देना है। नू का जो है ना इतना पार्ट यहाँ पर ला दिए, नून से ये ना हो गया और इसी में अलिफ जोड़कर नू में अलिफ जोड़कर ना बना दिए। तो देखिए ढ में अलिफ जोड़कर ढा हो गया और ये हे, हे से ह हो गया, ढा हो गया और ये नून है, ये नून, नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, तो ढा ह और ना, ढाहना। आगे बढ़िए साटना। साटना में सबसे पहला अक्षर स है, स को उर्दू में सीन कहते हैं तो सीन लिख दीजिए। सीन से स हो गया बट सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे प्लस ट, ट को उर्दू में टे कहते हैं प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं और इसमें अलिफ जोड़ दिए तो ना हो गया। अब देखिए सीन में अलिफ जोड़कर सबसे पहले सा बनाइए तो सीन में ये अलिफ जोड़ दिए, सा हो गया और ट, ट का सिर्फ इतना ही पार्ट उठाइए, ये हो गया सा ट। अब ना जोड़ देना है लास्ट में, तो नून का सिर्फ इतना ही पार्ट उठाकर यहाँ पर नून हो गया और इसी नून में अलिफ जोड़ दिए, इस तरह नून में अलिफ जोड़ दीजिए तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया। तो सीन में अलिफ जोड़कर सा और टे से ट साठ और नून में अलिफ जोड़कर ना, साटना। ठीक, आगे बढ़िए जागता। जागता में स, जागता, जागता में सबसे पहला अक्षर है ज, ज को उर्दू में जिम कहते हैं तो यहाँ पर लिखिए जिम से ज हो गया बट इसको जा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। ग, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो ता है ना तो ता को उर्दू में ते कहते हैं, ते से ता हो गया, इसको ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। अब सिंपल है, आसानी से जोड़ सकते हैं। सबसे पहले जिम में अलिफ जोड़कर जा बनाइए, तो जिम में अब क्या किए, अलिफ जोड़कर जा बना दिए। अब ये जो गाफ है, गाफ का इतना ही पार्ट आप लोग को उठा लेना है, देख रहे हैं इतना पार्ट तो उठा लिए, गाफ से ग हो गया। अब उसके बाद से ये जो ते है, ते में अलिफ जोड़कर ता बना देना है। तो यहाँ पर देखिए ये जो ते है ऐसे हो जाएगा, सिर्फ इतना ही पार्ट ते, देख रहे हैं इतना ही पार्ट, ऊपर दो ठो बिंदु नुक्ता, तो जा ग और त हुआ है बट हम लोग को ता लिखना है ना, तो इसी ते में अलिफ ऐसे जोड़ देंगे। तो जिम में अलिफ जोड़कर जा हो गया, गाफ से ग और ते में अलिफ जोड़कर ता, जागता। तो ये हो गया कुछ ऐसे शब्द जिसके शुरू में और लास्ट में आ की मात्रा थी। अब देखिए ये ऐसे शब्द हैं जिसके दूसरे वाले यानी कि बीच वाले अक्षर और लास्ट वाले अक्षर में आ की मात्रा है, जैसे कि हमारा। हमारा में सबसे पहला अक्षर है ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस म, म को उर्दू में मीम कहते हैं तो मीम लिख दीजिए। बट माँ है ना तो माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस रा है तो रा को उर्दू में रे कहते हैं, रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए इन दोनों को जोड़ना बहुत ज़्यादा आसान है। अभी मैं आप लोग को क्या बताई कि हे जो है ये अपना शकल चेंज कर या तो ऐसे रूप ले लेता है, नहीं तो नहीं तो ऐसे रूप ले लेता है, लेता है ना, तो यही वाला रूप ये वाला जो है ना ये लेगा और यहाँ पर ऐसे हो जाएगा। ठीक, देख रहे हैं यही वाला रूप लेकर ऐसे हो जाएगा। तो ये हो गया हे से ह, ठीक है। अब माँ, पहले मीम और अलिफ में जोड़कर माँ बनाइए। हे से तो हा हो गया, अब मीम में अलिफ जोड़िए तो ये जो मीम का गोल वाला बिंदु वाला पार्ट है ना, यहीं पर आकर ऐसे मीम जुड़ जाएगा। देखिए इसी हे में, इसी इसी में मीम जुड़ गया, तो ये हो गया हे से हा और मीम से माँ। अब इसी में अलिफ जोड़कर, इसी मीम में अलिफ जोड़कर माँ हो गया। हे से हा, मीम में अलिफ जोड़कर माँ, और बस आप लोग को रा लास्ट में जोड़ देना है, रे में अलिफ जोड़कर, तो रे में अलिफ जोड़कर रा। तो हे से ह, मीम में अलिफ जोड़कर माँ और रे में अलिफ जोड़कर रा, ह मारा, हमारा। ठीक है, आगे बढ़िए ज़माना। ज़माना में सबसे पहला अक्षर क्या है? ज़। ज़ को उर्दू में क्या कहते हैं? तो ज़े कहते हैं, तो सिंपली यहाँ पर ज़े लिख दीजिए। और उसके बाद से माँ है, तो पहले सोचिए कि माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो यहाँ पर मीम कहते हैं, तो मीम लिख दीजिए। प्लस मीम को माँ बनाने, माँ से माँ बनाने के लिए इसमें अलिफ तो जोड़ेंगे, तो अलिफ जोड़ दिए। प्लस ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब आगे बढ़िए फटाफट, अब इन सबको जोड़िए। ज़े जिस तरह है, ज़े से ज़, बस उसी तरह का उसी तरह लिख देना है। ये ज़े से ज़ हो गया। अब माँ और ना जोड़ना है, तभी तो ज़माना होगा। तो सबसे पहले मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाइए। कैसे जोड़ेंगे मीम में अलिफ? ये जो बिंदु वाला पार्ट है गोल वाला, बस इस मीम से ये हो गया माँ, इतना ही उठा लेना है। मीम से माँ हो गया, बट हमको माँ बनाना है, इसमें अलिफ जोड़ेंगे तो इसी मीम का ये जो निक, ये जो कोना निकला है, इसी में आप ले जाकर अलिफ ऐसे जोड़ देंगे। तो मीम में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? माँ हो गया, ज़ माँ हो गया। अब बस लास्ट में ना जोड़ देना है, तो नून में अलिफ जोड़ेंगे आप। इसी नून में जो है ना, ये जो नून है इसमें अलिफ ले जाकर जोड़ दीजिए, तो नून में अलिफ जुड़कर ना, तो ज़े से ज़, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और नू से ना, ज़ माना, ज़माना। आगे बढ़िए नहाना। नहाना में सबसे पहला अक्षर ना, ना को उर्दू में नून कहते हैं, नून फटाफट लिखिए। प्लस ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं, तो यहाँ पर हे लिख दीजिए। प्लस हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस नून, नून को ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून लिख दीजिए। अब नून से ना होता है, बट इसको ना बनाना है तो ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए सिंपली नहाना लिखा जाएगा आराम से। ये जो नून है, नून से ना, बस इसका इतना ही उठाइए पार्ट, देखिए उठा लिए। अब मैं आप लोगों को अभी क्या बताई, ये जो है या तो इस तरह शकल चेंज कर लेता है, नहीं तो इस तरह शकल चेंज कर लेता है। तो यहाँ पर जो है ना ये वाला है, ये वाला है का यूज़ होगा ऐसे, ठीक है ना। देखिए नून से ना, हे से हाँ, बट हा हम लोगों को बनाना है, हे में अलिफ भी जोड़ना है तभी तो हा होगा। तो इसी ये जो निकला है ना, इसी में आप अलिफ ऐसे जोड़ देंगे। तो नून से ना और हे में अलिफ जुड़कर, देखिए ये हे है, ये वाला है जो शकल चेंज कर लिए, ये वाले हे में ये अलिफ जुड़ गया इस तरह, नून से ना और हे में अलिफ जुड़कर हा, और ये जो फिर ना लास्ट में जोड़ना है ये लो जोड़ दीजिए, नून में अलिफ ऐसे, नून में अलिफ जोड़ दीजिए ना, नून में अलिफ जुड़कर ना, तो न हा प्लस ना, नहाना। आगे बढ़िए चबाना, फटाफट कीजिए। चबाना में सबसे पहला अक्षर च है, तो च को उर्दू में चे कहते हैं, यहाँ पर फटाफट लिख दीजिए च।
प्लस ब है, ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो यहाँ पर बे लिख दीजिए। और बे से तो ब हो गया, बट बा बनाना है तो अलिफ जोड़ देंगे। ना है, ना को उर्दू में नून कहते हैं, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। अब इन सबको जोड़ना आसान है, देखिए कैसे, थोड़ा आराम आराम से समझते हैं हम लोग। चे से च, तो सबसे पहले चे लिख दीजिए, ये जो चे से च हो गया, ठीक। उसके बाद से बा, आप लोगों को बे में अलिफ जोड़ना है, तो ये जो बे का इतना ही पार्ट है ना, यहाँ पर उतना ही पार्ट बना दीजिए। ये देखिए चे से च और इसी में ये जो बे है इतना आकर जुड़ गया है, बे से बा। अब बा बनाना है ना, बे में अलिफ जोड़ना है, तो इसी में ऐसे अलिफ जोड़ दीजिए। तो चे से च, बे में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, बा। और नून में अब आप लोगों को अलिफ जोड़ना है तो ना हो जाएगा, तो नून, ये जो है नून, इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया। च बा और ना, चबाना, ठीक। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। उसके बाद से दबाना, जिस तरह चबाना लिखिए उसी तरह दबाना लिखिए, बस दाल है यहाँ पर, द को उर्दू में दाल कहते हैं, प्लस ब को उर्दू में बे, ठीक, प्लस बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, नौ को उर्दू में नून कहते हैं और इसमें एक और अलिफ जोड़ देंगे तो ना हो जाएगा, ठीक। अब देखिए दबाना में लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले द लिखिए, यानी कि दाल, तो ये दाल लिख दिए, दाल से द हो गया। और बे में अलिफ जोड़ दीजिए, तभी तो बा होगा ना, तो ये देखिए ये बे हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए, तो बे में अलिफ जोड़कर बा हो गया। और नून में अलिफ जोड़ दीजिए तो ना हो जाएगा, तो ये देखिए नून हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ना हो गया, तो द बा ना, दबाना। आगे बढ़िए चलाना, चलाना भी लिखना आसान है, चे से च होता है तो लिख दीजिए, प्लस ल, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, ला बनाना है तो अलिफ जोड़ दीजिए, नून से ना होता है, ना बनाना है तो अलिफ जोड़ दीजिए। उसके बाद से सबको जोड़कर चलाना आराम से लिख सकते हैं आप लोग। देखिए ये जो चे है इतना ही पार्ट उठाइए, ये चे से च हो गया। अब आप लोगों को लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाना है, तो लाम का इतना पार्ट सबसे पहले उठाइए, देखिए उठा रही है इतना पार्ट। अब इसी लाम में अलिफ जोड़ दीजिए, तो च और इसी लाम में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, ला, लाम में अलिफ जोड़कर ला, चला। अब बस आप लोगों को नून में अलिफ जोड़कर ना बना देना है, तो ये जो नून है इतना पार्ट उठाना है और इसी में अलिफ जोड़ देना है, तो नून में अलिफ जोड़कर ना, चलाना, चलाना। आगे बढ़िए फसाना, फसाना में सबसे सबसे पहला अक्षर क्या है, फ। फ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो फ को उर्दू में फे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट लिख दीजिए फे से फ प्लस सा, सा है ना, तो सा को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए, सीन से सा। अब इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ना है तो नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून लिख दीजिए, प्लस इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। अब देखिए फ सा ना लिखना है, तो सबसे पहले फ लिखिए, फ का ये जो फे का इतना ही पार्ट उठाइए गोल, तो ये हो गया फे से फ।
अब सा, सीन में अलिफ जोड़कर सा लिखना है। अब सीन का इतना पार्ट उठा लेना है, एक दो तीन, तीन ठो नोक निकलना चाहिए, एक दो और तीन, देख रहे हैं तीन ठो कोना है ना, एक दो तीन, तो एक दो तीन, तीन ठो कोना निकलना चाहिए। तो तीन ठो कोना निकल गया तो ये फ और सीन से सा हो गया। बट हमको सा लिखना है ना, फसा, तो सीन में अलिफ जोड़ दीजिए, फ सा हो गया, सीन में अलिफ जोड़कर सा और लास्ट में ना, नून में अलिफ जोड़ दीजिए, तो नून का इतना पार्ट उठाइए और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो नून में अलिफ जोड़कर ना हो गया, फ सा ना, फसाना। ठीक है। और वैसे देखा जाता है उर्दू में फसाना इस तरह नहीं लिखा जाता है, उर्दू में फसाना होता है इस तरह, फसाना लास्ट में है, तो कोई दिक्कत नहीं है। फसाना आप लोग ध्यान में रखिएगा कि उर्दू में इस तरह नहीं होता है, बट यहाँ पर आप लोग जो है ना लिखना इनिशियल पोजीशन पे है तो आप लोग इतनी इतना लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, आगे बढ़िए, कमाना। कमाना में सबसे पहला अक्षर है क। क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो काफ फटाफट लिख दीजिए, काफ लिख दिए। प्लस म, म को उर्दू में मीम कहते हैं और माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। प्लस न, न को उर्दू में नून कहते हैं, ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। अब देखिए सबको फटाफट जोड़िए, काफ का इतना पार्ट उठा लीजिए, काफ का इतना पार्ट उठा दीजिए। अब मीम में अलिफ जोड़कर माँ हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है ना मीम ऐसे जोड़ दीजिए, काफ में मीम जुड़ गया तो क प्लस माँ हो गया। अब माँ बनाने के लिए इसी मीम में अलिफ जोड़ दिए, ठीक है, तो मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया और नून में आप लोगों को अलिफ जोड़ देना है, ये हो गया नून और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए ना, नून में अलिफ जोड़कर ना, तो काफ से का, मीम में अलिफ जोड़कर माँ और नून में अलिफ जोड़कर ना, तो क माना, कमाना। आगे बढ़िए बकाया। बकाया में सबसे पहला अक्षर है ब, ब को उर्दू में बे कहते हैं, प्लस का, क को उर्दू में काफ कहते हैं, तो काफ लिख दीजिए और का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। या, या को उर्दू में ये कहते हैं और या बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। ठीक है, अब आगे बढ़िए, अब इस सबको जोड़िए। ब का इतना ही पार्ट उठाना है आप लोगों को, ये देखिए ब का इतना ही पार्ट उठा लिए। और काफ, यहाँ पर ध्यान दीजिए, काफ का जो इतना ही पार्ट उठाते हैं तो यहाँ पर काफ जो है ये सीधा था, अब यहाँ पर गोल बनेगा ऐसे, ये जो सीधा था यहाँ पर, अब यहाँ पर आधा चांद की तरह गोल बनेगा। तो ब, बे से ब हो गया, काफ से क हो गया, लेकिन का बनाना है ना, ब का या, तो का बनाने के लिए इसी काफ में ऐसे अलिफ जोड़ देंगे, तो बे से ब और काफ में ये अलिफ जुड़कर, ये अलिफ जुड़कर का हो गया। और ये जो य है मैं आप लोग को बताई ऐसा रूप ले लेता है, ठीक है ना, ये य जो है ये ऐसे रूप ले लेती है, तो ये जो है ये ऐसे रूप ले लेगी, ये से य, य हो गया। अब इसको या बनाना है ना, बकाया लास्ट में या है, तो ये, ये से तो या हो गया, या बनाने के लास्ट में इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, ये वाला अलिफ, ठीक है। तो बे से ब, काफ से काफ में अलिफ जोड़कर का और या में अलिफ जोड़कर या, ब का या, बकाया। ठीक, आगे बढ़िए नहार।
अब ये ऐसे शब्द हैं जिसके शुरू में आ की मात्रा है और बीच वाले अक्षर में आ की मात्रा है। तो नहार में सबसे पहला अक्षर ना है। ना को उर्दू में क्या कहते हैं? ना को उर्दू में नून कहते हैं। ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ह को उर्दू में हे कहते हैं, हा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और र को उर्दू में रे कहते हैं, तो रे आराम से लिख देंगे। ठीक, अब सबको जोड़कर आप लोग नहार आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले नून में अलिफ जोड़िए, नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, तो नून में अलिफ जोड़कर ये ना बना दिए। देखिए नून था, ये नून और इसी में अलिफ जोड़ दिए, ना हो गया। अब हा जोड़ना है। अभी मैं आप लोग को क्या बताई, इस तरह जो है हे इस तरह शकल चेंज कर लेता है, नहीं तो इस तरह शकल चेंज कर लेता है। तो हम लोगों को ये वाला हा यूज़ करना है। ठीक है, तो ये देखिए ये वाला जो है ना ह हो गया, ये से हा। नून में अलिफ जुड़कर तो ना हो गया। अब हे में अलिफ जुड़कर हा जोड़ना है, ठीक है, हा कर देना है। तो यहाँ पर हे से हा हो गया। अब इसी में अलिफ जोड़ना है ना, तो इसी में इस तरह आप अलिफ जोड़ दीजिए। तो हे में अलिफ जुड़कर क्या हो गया, हा, और रे से रा, तो ना प्लस हा प्लस रा, नहार। ठीक, आगे बढ़िए चलाक। चलाक में जो सबसे पहला अक्षर है वो है चा। चा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो चा को उर्दू में चे कहते हैं, तो चे लिखिए आराम से। और चा है ना, चे से तो चा हो गया, चा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ला है, ला को उर्दू में क्या कहते हैं? लाम कहते हैं, तो लाम से ला हो गया, प्लस ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, चा ला। उसके बाद ख, ख को उर्दू में क्या कहते हैं? ख को उर्दू में, ख को उर्दू में क्या कहते हैं? तो खे कहते हैं। तो यहाँ पर लिखिए चालाक, एक मिनट, हाँ चालाक। अब सबको जोड़ दीजिए आराम से। चे में अलिफ जोड़कर चा बनाइए सबसे पहले, तो चे का इतना ही पार्ट उठता है, तो ये देखिए चे से चा और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, चा हो गया। अब इन लाम और अलिफ को जोड़िए, लाम का इतना ही पार्ट उठता है, ये हो गया लाम से ला और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ला हो गया। चे में अलिफ जोड़कर चा, लाम में अलिफ जोड़कर ला, और लास्ट में खे लगा दीजिए, खे से ख, चलाक, आराम से हो गया। आगे बढ़िए तालाब। तालाब में सबसे पहला अक्षर त है, त को उर्दू में ते कहते हैं, ते में अलिफ जोड़कर ता बना लीजिए। ल को उर्दू में लाम कहते हैं, लाम में अलिफ जोड़कर ला बना लीजिए, प्लस लास्ट वाला अक्षर ब है, ब को उर्दू में बे कहते हैं। अब सबको जोड़कर आप आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले ते में अलिफ जोड़कर ता बनाइए, तो ये देखिए ते हो गया इतना पार्ट, और ते में अलिफ जोड़कर ता बना दिए। लाम में अलिफ जोड़कर ला बनाइए, देखिए लाम हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए। ता, ते में अलिफ जोड़कर ता हो गया, लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया, ता ला, और उसके बाद से लास्ट में ये जो बे है ले जाकर चिपका दीजिए, तो ये हो गया आप लोग का तालाब। आगे बढ़िए सामान। सामान में जो सबसे पहला अक्षर है वो है सा। सौ को, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, तो सीन से सौ हो गया, इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, प्लस अलिफ जोड़कर माँ बना दिए, प्लस नौ को उर्दू में नून कहते हैं। अब सबको जोड़िए। सबसे पहले सीन में अलिफ जोड़कर सा बनाइए, तो ये देखिए ये हो गया आप लोगों का सीन, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो सा हो गया।
उसके बाद मीम, ये हो गया आप लोगों का मीम और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो माँ हो गया। सा प्लस माँ और लास्ट में नून ले जाकर चिपका दीजिए, समान। उसी तरह दामाद, सबसे पहला अक्षर क्या है? दा। दा दा को उर्दू में दाल कहते हैं प्लस अलिफ, दा हो गया। माँ, माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ दीजिए और फिर दाल, दा है तो दा को उर्दू में दाल कहते हैं। अब आसानी से आप लिख दीजिए। सबसे पहले दाल, ये जो दा है इसमें अलिफ जोड़कर दा बनाइए, तो दाल में अलिफ जोड़कर दा हो गया, बस चिपका देना है पास में ले जाकर। तो दाल में अलिफ जोड़कर दा हो गया, मीम में अलिफ जोड़कर आप माँ बना माँ बनाइए, तो मीम ये हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो माँ हो गया और लास्ट में दाल ले जाकर चिपका दीजिए। तो दाल में अलिफ जोड़कर दा, मीम में अलिफ जोड़कर माँ और दाल, दामाद, दामाद, दामाद। आगे बढ़िए नायाब। नायाब में सबसे पहला अक्षर है ना, तो ना को उर्दू में क्या कहते हैं? तो नून कहते हैं, तो नून लिखिए प्लस ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। और य को उर्दू में ये कहते हैं प्लस या बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। ब को उर्दू में बे कहते हैं। ठीक है, अब देखिए नून में अलिफ जोड़कर सबसे पहले ना बनाइए, तो ये हो गया नून और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ना हो गया। अब ये जो ये है छोटी ये, मैं आप लोग को अभी बताई कि ये अपना शकल चेंज करके ऐसे कर लेती है, तो ये जो है ये हो गया, ये से य, ठीक, तो ये हो गया ये से य, बट या हम लोग को बनाना है तो इसी ये में अलिफ जोड़ देना है, तो ये में अलिफ जोड़कर या हो गया, ना या और लास्ट में ये जो बे है ब ले जाकर चिपका देना है, तो नायाब। ठीक, आगे बढ़िए आयात, ठीक है ना, तो आयात में जो सबसे पहला अक्षर है वो है आ। आ को उर्दू में क्या कहते हैं? अलिफ से तो आ होता है, बट आ बनाने के लिए अलिफ के ऊपर मद लगाते हैं, ठीक है। और उसके बाद से ये, ये से य प्लस या बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे और ते से त। अब देखिए सबसे पहले अलिफ में मद जोड़कर आ बनाइए, तो ये हो गया आ, और ये जो है ना अपना शकल चेंज कर कर ऐसे बनाती है, तो ये देखिए ये हो गया य, ये य, ये जो है ना ये से य हो गया। अब इसको या बनाने के लिए ये तो आ हो गया और ये य हो गया, बट इसको या बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ देंगे, तो आ प्लस ये में अलिफ जुड़ गया तो या, आ या, और लास्ट में ये जो ते है ये जोड़ देना है, तो ते से त, आ या त, आयात। ठीक है, तो ये था तीन अक्षर से मिलकर बने कुछ आ मात्रा वाले शब्द, जिसमें सभी तरह के मतलब आ मात्रा वाले शब्द थे, जिसके शुरू में आ मात्रा था, लास्ट में आ मात्रा था, बीच में आ मात्रा था। कुछ कुछ ऐसे शब्द थे जिसके शुरू और लास्ट में आ मात्रा थी, जिसके और कुछ ऐसे शब्द थे जिसके बीच में और लास्ट में, जिसके शुरू और लास्ट में, मतलब सभी तरह के तीन अक्षर से मिलकर बने आ मात्रा वाले शब्द को हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख गए। कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसियों, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी वगैरह दबा लीजिएगा और ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।